हाल ही में समाप्त हुए महिला टी बीस वर्ल्ड कप में भारत उपविजेता रहा था। अब ऐसे में में स्टार भारतीय स्पिनर पूनम यादव अगले साल होने वाले 50 ओवर के वर्ल्ड कप जीतने पर फ़ोकस कर रही हैं। वे कहती हैं कि कोच WV Raman ने कहा, अभी जो चल रहा है उस पर ध्यान दो, रिजल्ट की चिंता मत करो। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ फाइनल में खराब फील्डिंग, कैच छोड़ने और आलोचना के बावजूद पूनम ने एक विशेष बातचीत में में एनएनआईएस को बताया कि वास्तव में स्टैंडर्ड ऊपर चले गए थे। फिटनेस पर बहुत जोर देने के साथ शानदार फील्डिंग और टीम ने कैचिंग के कई सेशन किए थे, लेकिन उन्होंने माना कि Team India के लिए फाइनल वाला दिन बहुत अच्छा नहीं था।
रमन सर बहुत हेल्प करते हैं हमको, तो मुझे कहीं ना कहीं मतलब ऐसा लगता है कि उन्होंने बहुत सपोर्ट किया है एज अ कोच, क्योंकि वो भी एक्सपीरियंस प्लेयर रहे हैं अपने टाइम के, तो उनके साथ उनके शेयर हमारे साथ करना थॉट्स के नहीं मेरे टाइम मैंने ऐसे खेला cricket और ऐसे खेलना चाहिए, तो कहीं ना कहीं टी ट्वेंटी हम लोगों को बहुत हेल्प हुआ और सारी लड़कियों ने उनसे कुछ ना कुछ सीखा और उनके टैक्टिस रहते थे हमारे साथ कि नहीं इस वाली टीम के साथ ऐसे खेलना है और बोलते थे BINDAAS खेलना है। हाँ, रणनीति तो बता नहीं सकती, अगर किसी ने पढ़ लिया तो सबको पता चल जाएगा कि हम क्या रणनीति बनाते हैं मैच से पहले। लेकिन बस ये बता सकती हूँ कि जैसे सर हम लोग से बातें करते तो बोलते हैं आप लोग अपना जो आप में एबिलिटी है आप वो उतना ही करिए, उससे ज़्यादा कुछ मत सोचिए कि नहीं ये होगा या कल कैसा होगा या हम मैच जीतेंगे या नहीं सोचेंगे। रिज़ल्ट के बारे में ना सोच के जो एट द प्रेजेंट हमारे जो सामने है हम उसके बारे में सोचें। सहमत नहीं हूँ मैं इतना, क्योंकि लास्ट टू लास्ट ईयर हम लोगों ने बहुत ज़्यादा अच्छी फील्डिंग नहीं की, कैचेस इतने अच्छे नहीं पकड़े, लेकिन इस साल हम लोगों ने बहुत अच्छे कैचेस पकड़े और फील्डिंग भी हमने बहुत अच्छी की है और फिटनेस हम लोग अच्छी कर रहे हैं। और हमारे कैंप लगने से पहले हम लोग फिटनेस पे वर्क करते हैं, एक एक महीने का हमारा कैंप लगा है, हालांकि मतलब छः छः लड़कियों का कैंप लगाया है, कभी छः लड़कियों को बुला लिया, फिर आफ्टर दस दिन बाद फिर छः लड़कियों का कैंप, तो उस फिटनेस ने हमें हेल्प किया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। और रहा कैचेज़ और फील्डिंग के बारे में, तो वो पार्ट है cricket का, कोई भी छोड़ सकता है, कोई भी पकड़ सकता है कैचेज़, ऑन ऑफ डे हो सकता है बस।